रिवीजन एवरीथिंग में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, हम सामाजिक सुधार संगठनों के बारे में पढ़ रहे थे। इसके पहले हमने ब्रह्म समाज और दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित आर्य समाज को देखा हुआ है, ठीक है। आ, और उसके आगे हम आज देखेंगे। हमारा जो आज का पहला सामाजिक सुधार संगठन है वो है रामकृष्ण मिशन। इसके संस्थापक स्वामी विवेकानंद थे। इन्होंने अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम पर इसका नामकरण किया था। यानी स्वामी विवेकानंद जी ने अपने गुरु के नाम पर ही अपना रामकृष्ण मिशन स्थापित किया था, ठीक है। फिर आगे है विवेकानंद जी का जन्म 12 जनवरी अठारह ईस्वी को हुआ और 12 जनवरी को इनके जन्म दिवस के ही अवसर पर भारतीय युवा दिवस मनाया जाता है, इसको आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इनका मूल नाम यानी कि स्वामी विवेकानंद जी का मूल नाम नरेंद्र दत्त था। रामकृष्ण परमहंस ने इन्हें हिंदू धर्म की दीक्षा दी थी। फिर आगे है अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में इन्होंने कलकत्ता में वेल्लूर मठ की स्थापना की। तो अब वेल्लूर मठ कहाँ है? तो कोलकाता में है, ठीक है। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में इन्होंने ऐतिहासिक शिकागो धर्म सम्मेलन में भाग लिया। तो शिकागो धर्म सम्मेलन कब हुआ तो, तो अठारह सौ तिरानवे में, और भारत की तरफ से स्वामी विवेकानंद जी को भेजा गया था। देखिए, जब स्वामी विवेकानंद जी शिकागो में गए हुए थे तो उन्होंने बहुत ज़्यादा फैंसी कुछ नहीं लिया हुआ था। नॉर्मली जैसे थे वैसे ही थे, एक भारतीय परंपरा के हिसाब से। तो लोगों ने इनका बहुत मजाक उस समय उड़ाया हुआ था और इनको बोलने का मौका नहीं दिया गया था। लेकिन फिर इन्होंने प्रयास किया कि हमें दो मिनट का बोलने का अवसर दीजिए बस। फिर इनको जब स्टेज पे भेजा गया तो इनको एक टॉपिक दिया गया था कि आपको बोलना किस पे है। तो इनको शून्य टॉपिक दिया गया था, यानी ज़ीरो, आपको ज़ीरो पर बात करनी है, लेकिन समय सिर्फ दो मिनट का दिया गया। तो ये जब स्टेज पे पहुंचे तो यहाँ पे उन्होंने कहा, मेरे शिकागो के भाइयों और बहनों। इन्होंने सिर्फ इतना ही बोला था, लेकिन अब भाई उनकी आवाज़ में तेज था, व्यक्तित्व बेहतरीन था, तो उनका इतना ही बोलना लोगों को प्रभावित कर गया। उसके बाद स्वामी विवेकानंद जी स्टेज से उतरने लगे। लोगों ने कहा, अरे आप उतर क्यों रहे हैं, आप अपनी बातों को आगे रखिए। तो स्वामी विवेकानंद जी ने कहा कि हमें सिर्फ दो मिनट का अवसर मिला था, वो तो पूर्ण हो चुका है। तो लोगों को कहने पर इनको फिर से स्टेज पे भेजा गया और वहाँ पर सिर्फ ज़ीरो के ऊपर इन्होंने छत्तीस घंटे भाषण दिया था।
ठीक है, तो ये जो शिकागो का धर्म सम्मेलन था ये प्रख्यात हो गया और स्वामी विवेकानंद जी के व्यक्तित्व के बारे में बहुत चर्चा हुई। दूसरे दिन जितने भी न्यूज़पेपर थे सब में इन्हीं के बारे में चर्चा हुई कि सब अच्छे थे, लेकिन था कोई जो बहुत ही बेहतरीन था। ठीक है, तो फिर अब आगे पढ़ते हैं हम। इन्होंने अमेरिका के न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ छियानवे ईस्वी में कर दिया। अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में इन्होंने बेलूर मठ को रामकृष्ण मिशन का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय बना दिया। 1902 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। इन्होंने नेपो, इन्हें हिंदू नेपोलियन या तूफानी हिंदू कहते हैं। सुभाष चंद्र बोस ने इन्हें भारत का आध्यात्मिक गुरु कहा था। तो भारत का आध्यात्मिक गुरु किसने कहा था स्वामी विवेकानंद जी को? तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। और अग्रदूत राजा राम मोहन राय को भी सुभाष चंद्र बोस ने ही कहा था। ठीक है, फिर आगे है यंग बंग आंदोलन। इसे हेनरी विलियम डेरोजियो ने 1828 ईस्वी में प्रारंभ किया। यह बंगाल के युवाओं का आंदोलन था। ये भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता की मांग कर रहे थे। ठीक है, क्योंकि उस समय अंग्रेजों ने नियम ला दिया था कि जो भी न्यूज़पेपर छपेंगे वो अंग्रेजी भाषा में ही होंगे कि और आप किसी भी भारतीय भाषा में अखबार नहीं छाप सकते। तो यंग बंग आंदोलन के जो संस्थापक थे वो हेनरी विलियम थे और ये मुख्यतः बंगाल के युवाओं का आंदोलन था। ठीक है, अब आगे है थियोसॉफिकल सोसाइटी। इसकी स्थापना मैडम ब्लावाटस्की और कर्नल अल्काट ने कनाडा में किया था। यानी कि इसकी स्थापना भारत में नहीं हुई, बल्कि इसका ब्रांच जो था वो भारत में आया हुआ था। तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो मैडम ब्लावाटस्की और कर्नल अल्काट ने। ठीक है, यह संस्था विभिन्न देशों में संस्कृति तथा शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कार्यरत थी। अठारह सौ छियासी ईस्वी में इसकी एक शाखा मद्रास के आरडीआर में खोली गई, जो आगे चलकर इस संस्था का मुख्यालय बन गया। इसी शाखा की एक सदस्य बनकर आयरलैंड की महिला एनी बेसेंट भारत आई थी। इन्होंने आयरलैंड की भांति भारत में भी होम रूल लीग आंदोलन प्रारंभ करना चाहती थी, किंतु भारत में यह सफल नहीं हो पाया। कहने का तात्पर्य यह है कि अंग्रेजों ने आयरलैंड पर भी कब्जा किया हुआ था, लेकिन वहाँ पे उन्होंने होम रूल दे दिया था, यानी कि आपकी पर्सनल सरकार भी होगी। मतलब एक हिसाब से देखिए जाए, जैसे वर्तमान में राज्य सरकार होती है उसके ऊपर केंद्र सरकार होती है, उसी तरीके से उस समय आयरलैंड में भी था कि वहाँ पे उनकी खुद की भी सरकार होती थी और उसके अलावा उन पर अंग्रेजों का भी नियंत्रण होता था। तो जो आयरलैंड की एनी बेसेंट जी थी, इन्होंने भी भारत में होम रूल आंदोलन शुरू किया कि भारत में भी वैसी ही व्यवस्था होनी चाहिए, लेकिन भारत में होम रूल लीग आंदोलन समाप्त हो गया। ठीक है, तो ये रामकृष्ण मिशन, यंग बंग आंदोलन और थियोसोफिकल सोसाइटी था। तो आई होप कि आपको इन तीनों के बारे में समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.